हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे CHART दिख रहा होगा। अब इस CHART को हम अलग-अलग तरीके से READ कर सकते हैं, अलग-अलग लोग इसको अलग-अलग तरीके से READ करेंगे। तो क्या अगर हम इसको अलग तरीके से READ करें तो हमें सेम आउटपुट मिलेगा क्या? जहां पे हम पहले तरीके से READ करके एंट्री ले रहे हैं, क्या वहीं पे हमें एंट्री मिलेगा अगर हम इसको दूसरे तरीके से READ करेंगे तो? ये चीज़ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूं। तो अगर आप BEGINNERS हैं और आपको CHART READING करने नहीं आता है तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि सेम CHART को कैसे आप अलग-अलग तरीके से READ करके सेम आउटपुट निकाल सकते हैं, सेम ट्रेडिंग सेटअप फॉर्म कर सकते हैं। उसके साथ ही अगर आपको CHART READING करने आता है तो भी ये वीडियो आपके लिए ज़रूरत है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम सेम पैटर्न को देखते हैं लेकिन सेम तरीका हम दो बार रिपीट नहीं कर पाते हैं। हम एक ही पैटर्न जो हमने सीखा है या जो हमें सबसे बेहतरीन लगता है उस पैटर्न को हम हमेशा खोजने की कोशिश करते हैं, लेकिन कई बार वो पैटर्न हमें क्लिक नहीं करता, कुछ और हमें मिल जाता है। तो जो भी कुछ मिलता है उसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं जो कि हमें सेम रिजल्ट दे, जो कि हमें ट्रैप में ना फंसाए, वो चीज़ के बारे में हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा क्रूशियल है और जो कि आपको ट्रैप से बचा सकता है, लॉसेस को अवॉइड कर सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम CHART पे आ गए और ये देख सकते हैं मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स का CHART है और डेली CHART है। जब भी हम एनालिसिस करते हैं CHART का तो यहाँ पे आपको कोशिश करना है कि आपको डेली CHART ही यूज करना है, क्योंकि डेली CHART में जो कैंडल का मैच्योरिटी होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और वहाँ पे जो हम एनालाइज करेंगे उसका आउटपुट हमें सटीक मिलता हुआ दिखेगा। फिर हम एनालाइज करने के बाद जो इम्प्लीमेंटेशन करेंगे उसमें हम कोई भी टाइम फ्रेम ले सकते हैं, लेकिन जब हम एनालिसिस करेंगे उस टाइम पे अगर हम आवरली CHART या फिर 5 मिनट या फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला CHART लेते हैं तो बहुत सारे हमें कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा और बहुत सारे हमें फॉल्स सिग्नल्स भी जनरेट होता हुआ दिखेगा। तो हमारा जो एनालिसिस होगा वो सटीक नहीं होगा। इसलिए अगर आपको सटीक और एक्यूरेट एनालिसिस करना है तो आप यहाँ पे डेली CHART ही यूज करें। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, एक हाई यहाँ पे है, दूसरा हाई यहाँ पे है, एक लो यहाँ पे है, दूसरा लो यहाँ पे है। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इस प्राइस सेक्शन को समझ रहे हैं। देखिए यहाँ से क्या किया, प्राइस ऐसे नीचे गया और ऐसे जाके दूसरा हाई फॉर्म कर लिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, वापस से प्राइस आपका नीचे आ रहा और आपका ये लो बना दिया। यानी पहला ये आपका काफी हद तक बोल सकते हैं क्या क्या फॉर्म किया है, राउंडिंग बॉटम का फॉर्मेशन किया है, ठीक है, या फिर आप सेमी सर्कुलर टाइप पैटर्न भी बोल सकते हैं। अब जब यहाँ पे यही पैटर्न हमें रिपीट होता हुआ दिख रहा है, जो ये लो फॉर्म कर दिया है, पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे है, तो हमें लग रहा है कि यही पैटर्न जो पहली बार फॉर्म हुआ ये दोबारा भी रिपीट हो सकता है, इसके चांसेस यहाँ पे हमें दिख रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे हम अपना एक ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं। उससे पहले इन द मीन टाइम यहाँ पे एक हाई बना और यहाँ पे हाई बना, तो इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए हम एक लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, हम एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, वो ट्रेंड लाइन भी यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो इस तरीके से क्या हमारा एक ट्रेंड लाइन बन जाएगा। क्लियर है? अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम यहीं पे एंट्री नहीं लेंगे बाई साइड की तरफ या फिर सेल साइड की तरफ, यहाँ पे हम इसके ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। अब यहाँ से क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया। अब जब प्राइस आपका ऊपर जा रहा है तो हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, सबसे पहला प्राइस आपका इस लेवल करीब जा सकता है और इससे फिर ऊपर निकला तो इस लाइन को, ये जो लाइन आगे बढ़ रहा है इस लाइन को टच कर सकता है, इसके चांसेस हमें दिख रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इस लेवल के आसपास यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। इस लेवल के आसपास हमने एंट्री लिया, पहला टारगेट प्राइस हमारा ये हो गया। इसको भी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल के साथ ब्रेक किया, मतलब इस रेजिस्टेंस लेवल को बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं दिया, ब्रेक करके ऊपर निकला है और जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला हम अपना बाय पोजीशंस कंटिन्यू रखेंगे और प्राइस फिर आपका इस लाइन को टच किया। अब जैसे इस लाइन को टच किया, यहाँ पे हमें मल्टीपल ग्रीन कैंडल देखने को मिल रहा है, लेकिन सब में ऊपर में टेल हमें क्लियर कट देखने को मिल रहा है, मतलब यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रहा इस तरीके का ग्रीन कैंडल हमें फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। तो long tail at the top that means to buyers में स्ट्रेंथ की कमी हमें देखने को मिल रहा है और ये क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल है, मतलब ये कि ये रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे ब्रेक होने वाला नहीं है। तो जैसे ऐसा फॉर्म होगा हम इस लेवल के आसपास या थोड़ा बहुत गिरावट दिखाएगा, हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेल करके पोजीशन से एग्जिट कर लेंगे। पहला काम ये होगा कि यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। उसके बाद ये आपका एक हर्डल या फिर रेजिस्टेंस लेवल बन गया और एट द सेम टाइम जब प्राइस वहां पे गया तो वापस से ये क्या किया, आपका राउंडिंग टॉप दोबारा बन गया, दोबारा एक और पैटर्न यहाँ पे राउंडिंग टॉप बना दिया है। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर यहाँ पे प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे हमें अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, फिर हम यहाँ पे और ज़्यादा पॉजिटिव मूव के लिए जा सकते हैं। लेकिन वैसा हुआ नहीं, यहाँ से प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया। जब यहाँ से प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया इस लेवल करीब, यानी तो ये आपका 300 क्रूशियल लेवल है, यहाँ तक हम वेट करेंगे, जैसे इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना सेल साइड की तरफ एंट्री क्लियर कट हम ले सकते हैं। एसएल जो होगा हमारा इस पॉइंट के करीब यहाँ पे एसएल बन जाएगा और यहाँ पे जो हम बाई किए थे ये जो लोएस्ट पॉइंट है ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। थोड़ा सा गैदरिंग हो गया, तो हम क्या करते हैं, सबको क्लियर कर देते हैं। अभी तक जो मूव हुआ बस उसको ड्रॉ करते हैं। पहला मूव ये है, दूसरा मूव यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ से वापस से रिवर्सल दिखा रहा, तो इस लेवल के करीब या फिर इस लेवल करीब यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ क्लियर कट एंट्री ले सकते हैं। ये जो पॉइंट है मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये लेवल एक मेरा पहला टारगेट बनेगा और उसके बाद ये जो ट्रेंड लाइन था ये भी हमारा टारगेट के रूप में काम करेगा, जो कि इसने टारगेट को आसानी से हिट कर दिया। तो पहला जो हमने सेल किया था वहां पे हम क्या करेंगे, अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। और वापस से देख सकते हैं जो राउंडिंग बॉटम पैटर्न था उसी जैसा फॉर्म होता हुआ दिख रहा है, यानी ये हाफ वापस से कंप्लीट कर रहा है जैसा कुछ यहाँ पे हमें देखने को मिला था। तो जो भी पैटर्न हमने यहाँ पे लिया था, जो भी ट्रेडिंग डिसीजंस हमने यहाँ पे लिया था, वही ट्रेडिंग डिसीजंस यहाँ पे भी हम रिपीट करेंगे। यहाँ पे भी हम प्राइस को देखेंगे कि ऊपर जा रहा है कि नहीं जा रहा। जब ये ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया इस लेवल करीब, हम वापस से बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये पॉइंट को एसएल के रूप में रख के, और वापस से हम इस टारगेट प्राइस और जो भी हमारा ट्रेंड लाइन था देख सकते हैं इस ट्रेंड लाइन तक के लिए जा सकते हैं। और यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस भी हिट हो गया, यानी वापस से ये आपका ये पैटर्न बना दिया। यानी यहाँ पे पैटर्न क्या बना वो मैं आपको क्लियर कट दिखाता हूँ। देख सकते हैं हमें ये पैटर्न क्लियर कट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, अपने हिसाब से एक chart reading करते हुए ट्रिपल राउंडिंग बॉटम पैटर्न का फॉर्मेशन होता हुआ दिखा, यानी बैक टू बैक आपका राउंडिंग बॉटम या फिर सेमी सर्कुलर पैटर्न भी बोल सकते हैं फॉर्म होता हुआ दिखा। और इसके बेसिस पे हमने बखूबी से ट्रेड सेटअप लिया, ट्रेड लिया। अब आगे हमें क्या करना है, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर प्राइस इस रेसिस्टेंस या इस हर्डल को जिसको अभी तक ब्रेक नहीं किया, इसको ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे अगर हमें ग्रीन कैंडल में स्ट्रेंथ दिखा, विदाउट टेल वाला ग्रीन कैंडल दिखा, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं और अच्छे खासे टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ से प्राइस वापस से नीचे आया तो फिर हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पे किया था उसी तरह का सेलिंग मोमेंटम हम यहाँ पे भी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो आएगा ट्रेडिंग सेटअप के बारे में भी आइडिया यहाँ पे हमें मिल गया। ये तो हो गया एक तरीके से हमने ये जो मोमेंटम दिखा है, ये जो प्राइस एक्शन दिखा है, इसके बेसिस पे हमने अपना ट्रेडिंग सेटअप किया, CHART को रीड किया। अब हम सेम CHART को दूसरे तरीके से कैसे रीड कर सकते हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूं और उसको भी आपको ध्यान से समझना है। तो यहाँ पे देखिए क्या कुछ हुआ है, प्राइस आपका यहाँ से नीचे से ऊपर गया और यहाँ पे आपका हाई बना है जिसको हम एच वन कर देते हैं। यहाँ से प्राइस नीचे आया, यहाँ पे आपका लो बनाया एल वन कर देते हैं। फिर प्राइस यहाँ से ऊपर गया, ये आपका एच टू बना दिया।
अब ये जो हाई बना है वो प्रीवियस हाई से ऊपर बना है, that means तो यहाँ पे हमें हायर हाई पैटर्न भी फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। उसके बाद प्राइस नीचे आया, यहाँ पे आपका लो बना दिया L2। अब ये लो भी प्रीवियस लो से ऊपर है, that means तो यहाँ पे हमें हायर लो पैटर्न का भी फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है। That means तो यहाँ पे हमें हायर हाई और हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है और इन सबको भी ज्वाइन करते हुए हम एक इसी तरह के का ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और हायर हाई और हायर लो पैटर्न के बेसिस पे यहाँ पे हम ट्रेड ले सकते हैं, सेम तरीके से जैसा हमने पिछले ट्रेडिंग सेटअप में लिया है। तो यहाँ पे हमें एक और पैटर्न मिल गया हायर हाई और हायर लो, जो कि हमें अप ट्रेंड के कंटिन्यूएशन को इंडिकेट करता है। तो प्राइस आपका धीरे धीरे अपसाइड की तरफ ही जा रहा है, लेकिन यहाँ पे हमें गिरावट और अपसाइड मोमेंटम दोनों देखने को मिल रहा। तो यहाँ पे हम सेल करके भी प्रॉफिट बना सकते हैं और बाई करके भी प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर हम बात करें तो मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स आपका एफ एन ओ स्टॉक्स नहीं है, इसलिए यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ नहीं जा सकते हैं। लेकिन अगर कोई एफ एन ओ स्टॉक्स होता है तो वहाँ पे हम इस तरीके से सेल साइड की तरफ भी पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। ऐसा मत आप लोग बोलने लग जाना कि इसमें हम सेल कैसे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि अगर ऐसा फॉर्मेशन हमें एफ एन ओ स्टॉक्स में देखने को मिलता है तो हम सेम तरीके से सेल साइड की तरफ भी जा सकते हैं, यहाँ पे नहीं जा सकते। अगर कोई एफ एन ओ स्टॉक्स नहीं मिला तो सेल वाला पोर्शन हटा दीजिए, सिर्फ आप बाई साइड की तरफ पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक हायर हाई और हायर लो पैटर्न के बेसिस पे भी कर दिया। अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ये हाई है और ये हाई है, इस हाई को ज्वाइन करते हुए हम ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं और फिर ये जो लो बना है और ये जो लो बना है, इन दोनों लो को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। अब इसके आएगा मूव नहीं पता, हमें सिर्फ दो हाई चाहिए, दो लो चाहिए, ठीक है। हमारा ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो गया। अब देखिए यहाँ पे लो का फॉर्मेशन कर दिया और उसके बाद प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया। जब हमने देखा कि लो फॉर्म करके प्राइस ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ क्लियर कट हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। जो एसएल होगा ये मेरा वही एसएल हो जाएगा, जो लोएस्ट पॉइंट है एसएल के रूप में काम करेगा। तो हमने जो प्रीवियस जहाँ पे हमें इस तरह का पैटर्न हमने खोजा था वहाँ पे भी हमने सेम इसका हाफ कंप्लीट होने के बाद हमने यहाँ पे एंट्री लिया था। अब यहाँ पे भी हम सेम जगह पे एंट्री ले रहे हैं, सेम हमारा ये और ये टारगेट प्राइस हो जाएगा, ट्रेंड लाइन टारगेट प्राइस हो जाएगा। तो सेम टारगेट प्राइस को यहाँ पे हम फॉर्म कर रहे हैं। अब इस लेवल पे आने के बाद वापस से जो पैटर्न है यहाँ पे आपका तीसरा हाई फॉर्म किया है। अब यहाँ पे अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो वापस से हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ब्रेक नहीं करता है तो वो प्राइस नीचे आता है तो हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ भी एंट्री ले सकते हैं अगर कोई एफ एन ओ वाला स्टॉक्स मिलता है तो।
तो इसको ब्रेक करके ऊपर नहीं आया, प्राइस नीचे आने लग गया, तो हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं कोई एफ एन ओ स्टॉक्स में। फिर आप इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जिसको इसने आसानी से हिट कर दिया। वापस से अगर इसको ब्रेक करके नीचे आया तो हम सेल साइड की तरफ फर्दर एंट्री ले सकते हैं, नहीं तो प्राइस वापस से रिवर्सल लिखा है तो हम बाई साइड की तरफ भी एंट्री ले सकते हैं क्लियर कट यहाँ पे। अब यहाँ पे भी जो हमने पैटर्न ड्रॉ किया वो मैं आपको बता देता हूँ, फिर आगे का मोमेंटम रीड करेंगे। देख सकते हैं ये पैटर्न हमें क्लियर कट देखने को मिल रहा। अब वहाँ पे कंप्लीटली दूसरा पैटर्न था, यहाँ पे कंप्लीटली दूसरा पैटर्न है, लेकिन जो हमारा ट्रेडिंग सेटअप बन रहा, देख रहे हैं एग्जैक्ट सेम ट्रेडिंग सेटअप बन रहा। तो अगर आप इस chart पैटर्न को इस तरीके से रीड करो या फिर जो हमने पिछला एग्जाम्पल में आपको बताया था, चाहे आप chart पैटर्न को इस तरीके से रीड करो, किसी में भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, आप किसी भी तरीके से रीड कर सकते हो, आपको सेम आउटपुट सेम रिजल्ट मिलता हुआ दिखेगा। तो कई बार क्या होता है कि हमें इस तरह का chart पैटर्न समझ में नहीं आता, इसको हम जल्दी आइडेंटिफाई नहीं कर पाते या फिर इस पैटर्न को फाइंड नहीं कर पाते हैं। तो ये पैटर्न फाइंड करना सिंपल है, इस पैटर्न से भी फाइंड करके हम same output same amount of profit बना सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप इस चार्ट में क्या देख रहे हैं, उसके बेसिस पे यहाँ पे आप फाइंड कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम कोई पैटर्न फाइंड करें तो ये आपका जो पैटर्न बनता है वो पैटर्न बनता है आपका राइजिंग वेज पैटर्न। ये जो पैटर्न है देख सकते हैं इस तरीके से, तो ये आपका राइजिंग वेज पैटर्न यहाँ पे बन गया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, धीरे धीरे प्राइस का एक्सपेंशन हो रहा है, यानी प्राइस का रेंज इंक्रीज हो रहा है। अगर हम इसी चीज को यहाँ पे ड्रॉ करें तो देखिए इस तरीके से प्राइस का जो रेंज है वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पे रेंज काफ़ी छोटा सा और यहाँ पे रेंज काफ़ी बिग है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रेंज काफ़ी छोटा सा है और यहाँ पे अगर हम लाइन ड्रॉ करें तो ये लाइन का साइज काफ़ी बिग होगा। अगर हम इन दोनों लाइन को कंपेयर करें एक साथ लाइन तो देखिए यहाँ पे ये छोटा सा लाइन है और यहाँ पे काफ़ी बिग है। यानी इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि प्राइस का रेंज इंक्रीज हो रहा है, that means तो यहाँ पे हमें एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है। और इसके बेसिस पे आसानी से हम अपना ट्रेड सेटअप ले सकते हैं। जहाँ पे हम थे वहीं से कंटिन्यू करते हैं। तो यहीं पे थे, यहाँ पे अगर प्राइस को ब्रेक किया तो सेल साइड की तरफ, नहीं किया तो बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। और देखिए सेम टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया है। उसके बाद अब इसके बाद हमें आगे क्या करना है, वही है कि अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकला तो हम फर्दर बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और ये जो लाइन होगा वो मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। अगर प्राइस यहाँ से वापस नीचे लौटा तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। सेम जो लाइन है वही मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस मेरा ये हो जाएगा, फिर आपका ये हो जाएगा और फिर आपका ये लाइन भी टारगेट के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं। चार्ट को अलग-अलग एंगल से अलग-अलग तरीके से रीड कर सकते हैं। जैसा मैं बता रहा हूँ, जरूरी नहीं है कि आप वैसा ही रीड करें, इसको आप दो तीन तरीके से और रीड कर सकते हैं। बस आपको chart reading आना चाहिए और जो सेम आउटपुट हमें मिल रहा है, जो सेम ट्रेडिंग सेटअप मिल रहा है, वही ट्रेडिंग सेटअप आपको ही मिलना चाहिए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा।
अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।